नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं दा खबरदार न्यूस चले शुवाग करते हैं आज की बड़ी खबर से प्रेमी के साथ मिलकर पती का गला रहे था पंदर दिन पहले ही हुई थी शादी भोपाल से खंडवा भागे खरगौन के जंगल से गरफतार भोपाल में 26 जुलाई को होटल में काम करने वाले हलवाई की हत्या के आरोप में पतनी उसके प्रेमी और प्रेमी के चचेरे भाई को खरगौन से गरफतार किया गया है आरोपियों ने खंडवा से भोपाल आकर हत्या की और रात में ही वापस लोट गए 26 जुलाई की रात बाग सेवनिया में मानिक सिंग उम्र 35 वर्ट का शब घर में संदिग्द हालत में मिला था पहले उसका गला घोटा फिर रेद दिया मानिक मूल दह राजस्थान के भी का नेर का रहने वाला था 10 जुलाई को उसकी शादी भैरोपोर्ट पुनासा जिला खंडवा निवासी आर्टी चोहां से शादी हुई थी वार्दात के 3 दिन पहले यानि 22 जुलाई को आर्टी अपने माई के चली गई थी पुलिस ने जब उसे बयान के लिए बुलाया तो उसने आने से मना कर दिया इसके बाद पुलिस ने आर्टी के खलाफ साक्ष जुटाना शुरू किये ऐसा ही भोज राज सिंग के मुताबिक जुहांस में पता चला कि घटना वाली राद आर्टी अपने प्रेमी राजा वर्मा और उसके चचेरे भाई रंजीत के साथ बाइक से खंडवा से भोपाल आई थी पुलिस ने साधार पर उसे पूछताच की तो वे गुम रहा करने लगी पुलिस को सिसी टीवी फूटीज मिले थे इसमें वे बाइक पर दो साथियों के साथ आखते जाते देखी थी उन्होंने बाइक मानिक के घड़ से कुछ दूरी खड़ी की और पैदल घड़ तक आए दस साथ से प्रेमी के साथ रेलेसेंशिप में थी पुलिस ने सकती की तो आर्टी ने स्वीकार किया कि राजा वर्मा दूसरी जाती का है इसलिए परीजन शादी के खिलाफ थे उसकी छोटी बहन पूजा भोपाल में मानिक के भतीजे नर्पत सिंग की साथ नमकीन बनाने का काम करती है इस कारण आर्टी की मानिक से शादी करा दी गई वे प्रेमी के साथ 26 जुलाई की रात भोपाल लोटी थी प्रेमी को देखकर पती ने पूछताच की तो जबाब दिया के वे उसे यह बताने आई है कि अब हम साथ नहीं रहेंगे पती को यह भी बताया के राजा और उसके बीच 10 साल से संबंध है इस बात पर विबाद हुआ उसने अपने उसके प्रेमी और प्रेमी के रिश्तिदार ने मिलकर पती का गला गोटा किचिन से चाकू लाकर गला रेद दिया भोपाल से खंडवा भागे वहां से खरगौन पहुँचे पुलिस के मुताविक माने की हत्या के बाद 3 आरोपी खंडवा गए थे आरती के प्रेमी राजा के पिता मशली का कारोबार करते हैं राजा भी इसी काम में जोड़ा हुआ है राजा ने अपने घर पहुँचने के बाद करीब एक लाख रुपे चोड़ी से निकाल लिये थे इसके बाद चछेरे भाई रंजीत उम्र अठारे वर्स और प्रेमिका को लेकर खंडवा से भाग निकला अब तक के लिए वस इतना ही फिर होगी आपसे मुलाकात एक ऐसी ही बड़ी खबर के साथ तब तक लिए नमस्कार और देखते रहे दा खबरदार न्यूज